हेलो गाइस, एक बार फिर से एक और न्यू मांगा लेकर आया हूँ जिसका नाम है soldier to be reborn at dynasty Tang. और इससे पहले वाली manga reborn of cultivator mighty god जो मैंने किया था, आप लोग का रिस्पॉन्स अच्छा नहीं मिला मुझे, और साथ ही कुछ सब्सक्राइबर ने बताया भी कि इसको पहले से करा हुआ है और मुझे व्यू भी नहीं मिल रहे थे, और आपके सपोर्ट के बिना इतनी मेहनत करना बेकार है, तो इसीलिए मैं न्यू मांगा लेकर आया हूँ। और प्लीज गाइस इस पे सपोर्ट जरूर दिखाइएगा। चलते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत एक भयानक रात से स्टार्ट होती है जहाँ पर बहुत ज्यादा बारिश हो रही होती है, काले बादल वहाँ पे गड़गड़ा रहे होते हैं, और ये बात साउथ वेस्ट बॉर्डर के 18 अप्रैल 2019 की होती है। और तभी उस भयानक बादल के नीचे जंगल में एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है और हमको पता चलता है उस जगह पर कुछ लोग लड़ रहे होते हैं, जिसमें से दो लोग आमने सामने खड़े होके एक दूसरे को मारने के लिए, अटैक करने के लिए वेट कर रहे थे। और तभी वहाँ पर एक आदमी खड़े होके कहता है, तुमने तीन दिन और तीन रात तक मेरा पीछा किया, जिसमें कि आपके सारे सबऑर्डिनेट खत्म हो चुके हैं। और उसके ये कहने के साथ में हमें वहाँ पे कुछ लोग मरे हुए दिखाते हैं, जिसको देखते हुए वो आदमी कहता है, क्या तुम यही करवाना चाहते थे? उस आदमी की बात सुनने के बाद में जो दूसरा Soldier होता है वो अपने चेहरे से खून को पोंछते हुए उससे कहता है, ये तो हमारी भयानक टाइगर कमांडो टीम का मिशन है जिसे हम पूरा करेंगे। और दोस्तों यही हमारा मेन प्रोटेगनिस्ट होता है, मतलब बोले तो हीरो। फिर वो Soldier उस आदमी की तरफ घूर के देखते हुए कहता है, जब तक हमारी टीम का एक आदमी भी जिंदा है मैं तुम्हें उस ट्रेजर को देश से बाहर नहीं ले जाने दे सकता। उस Soldier की बात सुनने के बाद में जो दूसरा आदमी होता है जिसने कि वहाँ पे ट्रेजर को चुराया होता है, वो उसकी बात सुन के क्रीपी स्माइल देते हुए कहता है, अच्छा ऐसी बात है, चलो फिर ठीक है, देख लेते हैं कि तुम में कितनी काबिलियत है। जैसे उस आदमी ने ये चीज के बारे में बोला होता है, दूसरे साइड में वो जो Soldier होता है उस आदमी की तरफ भाग के जा रहा होता है उसके ऊपर अटैक करने के लिए। लेकिन जैसे वो Soldier आगे बढ़ता है तभी अचानक से जो वो चोर होता है वो अपने पास से गन निकालता है और उसके ऊपर फायर कर देता है। और जब वो Soldier देखता है कि इसने फायर किया है तभी वो एकदम से डॉज करते हुए उस बुलेट से वहां पे बच जाता है। और जब वो दूसरा आदमी देखता है कि मेरी बुलेट से ये बच गया है तभी वहां पे बहुत ज्यादा इरिटेट हो जाता है और उस Soldier की तरफ देख के गुस्साते हुए कहता है, धत तेरे की, ये बच कैसे गया। और जब वो इस बारे में सोच रहा होता है तभी अचानक से जो Soldier होता है वो उसकी तरफ अटैक करने के लिए आगे बढ़ रहा होता है, जिसको देखते हुए वो अपने मन में सोचता है, आखिरकार ऐसे समय में मेरी बंदूक का निशाना मिस कैसे हो सकता है। और जैसे वो वहां पर अपने आप को बचाने की कोशिश करता है तो वो जो Soldier होता है वो उसके ऊपर जंप करते हुए अपने फिस्ट को रेडी कर लेता है अटैक करने के लिए और उसके पास जाकर उसकी छाती पे एक जोर से घूंसा मारता है, जिस कारण से जो ट्रेजर होता है वो भी उसके पास से छूट जाता है और वो हवा में उड़ता हुआ पीछे की तरफ जाके गिरता है। जैसे वो बॉक्स जमीन पे गिरता है तो उसके अंदर जो ट्रेजर रखा होता है वो बाहर निकल के गिर जाता है और हमको पता चलता है उस बॉक्स के अंदर एक ड्रैगन एलेक्सर होता है। जब वो दोनों लोग उस ड्रैगन एलेक्सर को बाहर निकला हुआ देखते हैं तो दोनों दोनों शॉक्ड हो जाते हैं कि अब मेरे को जल्दी से हासिल करना होगा। और तभी इस चीज को सोचने के बाद में वो दोनों वहीं पे खड़े खड़े जंप लगा देते हैं उस ड्रैगन एलेक्सर को हासिल करने के लिए। और तभी अचानक से वो दोनों के दोनों उस ड्रैगन एलेक्सर के ऊपर एक साथ हाथ रख देते हैं और दूसरे साइड में वो जो चोर होता है उस एलेक्सर को अपने हाथ में पकड़े हुए दूसरे हाथ में अपने नाइफ निकाल लेता है और उस Soldier चिल्ला के कहता है, तुम, तुम्हारे कारण ये हुआ है। और अपने नाइफ को निकालने के बाद में उसकी गर्दन पे अटैक करते हुए कहता है, और अब इस कारण से तुम मरोगे।
जैसे वो Soldier के ऊपर अटैक करने वाला होता है, तभी आसमान में जो मौसम खराब होता है उसके कारण से जमीन पे एक बिजली आके गिरती है, जिसको देखने के बाद में दोनों को दोनों वो हैरान हो जाते हैं। और वो एलेक्सर उस बिजली के गिरने के कारण वहां पे बहुत ज्यादा शाइन करना स्टार्ट कर दे, चमकना स्टार्ट कर देता है। और तभी वहां पर कोई आवाज दे रहा होता है, आखिरकार ये आदमी कहाँ से मेरे पास आ गया। दूसरा कहता है मुझे नहीं पता। फिर वो कहती है मुझे लगता है ये आसमान से गिरा है। और उनकी ये बात सुनने के बाद में अपना Soldier हीरो धीरे धीरे अपनी आंखें खोल रहा होता है। और दोस्तों जब वो जमीन पे गिरता है तो उसके हाथों में बहुत प्यारे प्यारे सॉफ्ट बैलून आ जाते हैं, जिनको वो अपने हाथों में लेके दबाते हुए कहता है आखिरकार ये मुलायम चीज क्या है। और जब वो उठ के देखता है तो उसके सामने एक लड़की होती है, जिसको देखने के बाद में वह हैरान होते हुए पीछे हट रहा होता है। और जब वो लड़की उस आदमी को देखती है तो बहुत ज्यादा घबराने लगती है, क्योंकि उसने वहां पर उसके बलून को दबाया होता है, जिस कारण से उसके वहां पे पसीने आ रहे होते हैं। और दोस्तों इसके एपिसोड थोड़े छोटे हैं, जिस कारण से मैं इसके पांच पांच एपिसोड्स को एक्सप्लेन करूंगा, तो प्लीज ये मत बोलिएगा कि नेक्स्ट एपिसोड लाओ। सेकंड एपिसोड में हमें दिखाया जाता है वो आदमी पीछे हटने के बाद में आसमान की तरफ देखते हुए कहता है अरे ये चांद, मौसम तो पूरा साफ हो गया है और बारिश भी रुक गई है, आखिरकार अचानक से ये कैसे हो गया। और दूसरे साइड में उस लड़की की तरफ देख रहा होता है जो कि अपने Soldier को देखने के बाद में बहुत ज्यादा हैरान होती है और साथ ही ब्लश कर रही होती है। उसको देखते हुए अपना हीरो मन में सोचता है इस लड़की का रंग और रूप बहुत पुराने टाइम का लग रहा है, क्या ये कॉस प्लेइंग कर रही है, आखिरकार ये आई कहाँ से। और जब वो दूसरे साइड में देखता है तो वहाँ पर चार पांच निंजास खड़े होते हैं, जिनको देखते हुए वो अपने मन में कहता है वहाँ भी इसी तरह के पुराने टाइम के कपड़े पहने हुए लोग खड़े हुए हैं, क्या ये सारे मिलकर किसी मूवी के लिए शूट कर रहे हैं। जब Soldier इस बारे में सोच ही रहा होता है तभी अचानक से वो जो लड़की होती है घबराते हुए Soldier के सीधे अखरोटों पे खूब जोर से लात मार देती है, जिस कारण से उसके घर के अंडे वहीं पे फूट जाते हैं। और वो लड़की चिल्लाते हुए कहती है तुम आदमी, तुम कौन हो। और उसकी लात खाने के बाद में जो Soldier होता है वो तो बेचारा टेढ़ा हो जाता है और वहीं पे चिल्लाते हुए कहता है आह मेरे चिड़िया का घोंसला, तुमने अंडे तोड़ दिए। और दोस्तों देखने में तो लग रहा होता है जैसे उसके शरीर से उसकी जान बाहर निकल गई है, और इस चीज की फीलिंग हर एक लड़का जान सकता है। वो लड़की वहां पर उसके चिड़िया के घोंसले के अंडे को फोड़ने के बाद में गुस्से में आगे बढ़ते हुए कहती है तुम ठरकी कमीने इंसान, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बलून को दबाने की। वो जो Soldier होता है बेचारा बुरी तरह से तड़प रहा होता है। जब दूसरे साइड के निंजा उस लड़की को Soldier को ऐसे मारते हुए देखते हैं तो बहुत सारा घबरा जाते हैं और तभी आपस में चिल्ला के कहते हैं अरे देखो वहां पे ऐसी हालत हमारे साथ में नहीं होनी चाहिए जैसी हालत उस गार्ड के साथ में हुई है। और दूसरे साइड में अपना Soldier हीरो बुरी तरह से वहां पे रो रहा होता है, उसके आंसू निकल रहे होते हैं, उसकी राल निकल रही होती है और वहां पे वो तड़पते हुए कहता है अरे नहीं, मेरा फ्यूचर, मेरे बच्चे सब इसने खराब कर दिए। जब वो वहां पे चिल्ला रहा होता है तभी अचानक से किसी चीज को फील करते हुए वहां पे शॉक्ड होते हुए कहता है अरे ये क्या। और जब वो दूसरे साइड में देखता है तो वहां पर एक बग्गी गिरी पड़ी होती है और उसके पास में कुछ आदमी बुरी तरह से मरे होते हैं और एक आदमी बहुत ज्यादा घायल हालात में उस बग्गी के पास में पड़ा होता है। अपना हीरो उस आदमी को देखने के बाद में अपने मन में शॉक्ड होते हुए सोचता है अरे नहीं, इसका ये खून और इसकी स्मेल ये तो असली के मरने की है, क्या ये कोई नाटक नहीं है।
और जब वो इस बारे में सोच रहा होता है तभी दूसरा निंजा उसके पीछे से भागकर उस आदमी की तरफ उस पर अटैक करने के लिए आगे आ रहा होता है। और दूसरे साइड में वो लड़की वहां से निकलने के बाद में उन तीनों निंजा से वहां पे फाइट कर रही होती है। वो निंजा वहां पर आने के बाद में सीधे अपने Soldier हीरो की खोपड़ी के ऊपर पैर रखते हुए आगे की ओर बढ़ता है। जिस चीज को फील करने के बाद में अपना हीरो वहां पे शॉक्ड हो जाता है। और तभी हमें दिखाते हैं वो निंजा अपने हीरो के सर के ऊपर पैर रख के वहां पे जंप लगाते हुए उस आदमी के ऊपर अटैक करते हुए कहता है, तुम यहाँ पे मरोगे। जिस चीज को देखने के बाद में वो आदमी वहां पे घबरा जाता है। और दूसरे साइड में वो जो लड़की वहां पे दूसरे निंजा के साथ में फाइट कर रही होती है वो भी वहां पर उस चीज को देखते हुए चिल्ला के कहती है, ओल्ड मैन फैंग संभल के। लेकिन तभी जैसे वो निंजा उस ओल्ड मैन को मारने वाला होता है, अचानक से अपना हीरो उसको पीछे से पकड़ लेता है। जिस चीज को फील करते हुए शॉक्ड हो जाता है कि किसने पकड़ लिया मेरे को, क्योंकि ये निंजा ने अपने हीरो के सर के ऊपर पैर रख के निकला था। जिस चीज को फील करते हुए अपना हीरो बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और तभी उसको वहां पर पीछे से पकड़ते हुए कस के नीचे गिरा देता है। और नीचे गिराने के साथ में उसका सर सीधे जमीन पे लड़ता है आकर, जिस कारण से उसके मुंह से भी खून निकल आता है। अपने निंजा ब्रदर की इस तरह की हालत को देखने के बाद में जो दूसरे निंजा होते हैं वहाँ पे शॉक्ड हो जाते हैं कि आखिर इस आदमी ने इतनी आसानी से हमारे निंजा को कैसे मार दिया। और दूसरे साइड में अपना Soldier हीरो वहां पर गुस्से में उनकी तरफ घूर के देखते हुए कहता है, मेरे साथ ऐसा करने के लिए मैं सच में दूसरों से नफरत करता हूँ। और अपने हीरो को ऐसा करते हुए देख के जो दूसरे निंजा होते हैं वो गुस्साते हुए अपने साथी से कहते हैं, जल्दी करो और इसे मार डालो। अपना हीरो उनकी बात सुनने के बाद में वहां पे क्रीपी स्माइल देते हुए कहता है, अच्छा तो तुम मुझे मारोगे, क्या तुम लोग इस लायक भी हो कि मुझे मार सको। एपिसोड थ्री में हमें दिखाया जाता है अपना हीरो के ये कहने के साथ में वहां पर खूब जरा जोर जोर से चिल्लाने की आवाज आ रही होती है। और हमको पता चलता है अपने स्पेशल कमांडो ने वहां पर उन निंजाओं की हालत बुरी कर दी होती है, उनको मार मार के उनको टेढ़ा कर दिया होता है। और उनको मारने के बाद में उनकी तरफ देखते हुए कहता है, क्या तुम लोग बस यही करने लायक हो, जाओ और सुअरों को पालो जाके। दूसरी साइड के निंजा जो लड़की से फाइट कर रहे होते हैं उन्होंने वहां पर उस लड़की को पकड़ लिया होता है और उसके गर्दन पे तलवार रखते हुए अपने Soldier से कहते हैं, वहां से हिलने की कोशिश भी मत करना, अगर तुमने ऐसा कुछ किया तो हम इस लड़की को मार डालेंगे। अपना हीरो उन निंजाओं को उस लड़की को पकड़ने के कारण वहां पे शॉक्ड हो जाता है और तभी वो निंजा चिल्ला के कहते हैं, हमारा टारगेट तुम नहीं हो, तो इसीलिए वहीं पे रुक जाओ ताकि तुम्हारे कारण इस लड़की को चोट न लगे। जब अपना Soldier हीरो देखता है कि इन लोग ऐसे नहीं मानेंगे तभी वो अपनी चाल चलते हुए कहता है, अरे वहां देखो वो तो एक प्लेन है। और उसकी बात सुनने के बाद में जो तलवार रखे होता है वो कहता है, क्या, कहाँ पे क्या है? और उसको ऐसा भटकता हुआ देख के जो Soldier होता है वहां पर एक तलवार पे कस के लात मारते हुए कहता है, वो प्लेन यहाँ पर है, देखो उड़ के तुम्हारे पास आ रही है। और जैसे उसने उस तलवार पे लात मारा होता है वो तलवार सीधे उड़ती हुई उस निंजा के गर्दन पे लगते हुए आगे निकल जाती है, जिस कारण से उस निंजा के गर्दन पे एक गहरा कट लग जाता है और वहां पे ब्लड निकलने लगता है। और जब अपना हीरो देखता है कि वो लड़की वहां पे फ्री हो गई है तभी खूब स्पीड में उन निंजा की तरफ भाग के आगे की तरफ बढ़ रहा होता है। और आगे बढ़ने के बाद में उस लड़की का हाथ पकड़ते हुए अपनी तरफ घसीट के कहता है, तुम इधर आओ। और जैसे ही अपना हीरो ये चीज करता है दोस्तों, तो अचानक से जो उसकी स्लीव्स होती है वो वहां पर उसका कपड़ा फट जाता है।
और वो कपड़ा इतना ज्यादा तेजी से खींचता है दोस्तों, और उसका कपड़ा इतना ज्यादा तेजी से फटता है दोस्तों कि उसके जो शोल्डर तक का कवर किया होता कपड़ा वो भी वहां पे खिंच जाता है, जिस कारण से जिस कारण से उसके हॉट हॉट बैलून एकदम सामने आ जाते हैं। और जब वो ये चीज फील करती है तो वहां पर ब्लश करने लगती है और शॉक्ड होते हुए चिल्ला के कहती है, क्या ये क्या कर रहे हो तुम? और वहां पर अपने सॉफ्ट सॉफ्ट अरमानों को बचाने के लिए कपड़े से ढक लेती है। और इस चीज को देखने के बाद में अपना हीरो की आंखें तो एकदम फटी की फटी रह जाती हैं, दो इंच बाहर आ जाती हैं और वो चिल्ला के कहता है, क्या ये कपड़ा फट गया? ये इतना कमजोर क्यों है? और दूसरे साइड में जो निंजा होते हैं वो डर के मारे वापस भाग रहे थे। जब अपना हीरो इस चीज को देखता है तो वहाँ पे बहुत ज्यादा घबरा जाता है और उसके पसीने भी आ रहे होते हैं। तभी वो घबराते हुए कहता है, मैं इस चीज के बारे में आपको समझा सकता हूँ। और दूसरे साइड में वो जो लड़की होती है वो गुस्साते हुए चिल्ला के कहती है, तुम बस शांत हो जाओ ओल्ड मैन फैंग। और इस बात को बोलते हुए वो तुरंत उस बूढ़े आदमी के पास आ जाती है और उसको देखते हुए चिल्ला के कहती है, हमें जल्द से जल्द तुम्हें डॉक्टर को दिखाना होगा क्योंकि मैं तुम्हारे इस तरह से बहते हुए खून को रोक नहीं सकती हूँ। और इस बात को बोलते हुए वो उसके जख्म के ऊपर पट्टी लपेट रही होती है। जब अपना हीरो उसको देखता है कि इस तरह से पट्टी कर रही है तभी वो हैरान होते हुए कहता है, अरे तुम इस तरह से कैसे पट्टी बांध सकती हो? और जिस तरह से तुम पट्टी बांध रही हो उस तरह से खून नहीं रुकेगा और आगे चलकर इस घाव में इन्फेक्शन भी हो जाएगा। और ये कहने के बाद में अपना हीरो उस ओल्ड मैन के पास चला जाता है और जो उस लड़की का दूसरा स्लिप्स होता है दोस्तों जो बचा होता है वो उसके दूसरे स्लिप्स को भी वहां पर कस के घसीट लेता है कपड़ा फाड़ने के लिए। जिस चीज को फील करते हुए चिल्ला के कहती है, अरे तुम क्या कर रहे हो मेरे साथ में? क्या तुम मेरे कपड़े को फाड़ने के बाद में अपने बिस्तर पे ले जाना चाहते हो? अपना हीरो वहां पर सैड होते हुए कहता है, इस तरह से करने के लिए मुझे माफ कर दीजिए, लेकिन मुझे आपके कपड़े की बहुत ज्यादा जरूरत है। और ये कहने के बाद वो कपड़े को फाड़ने के बाद में उस ओल्ड मैन के पैर पे खूब कस के टाइट टाइट बांधना स्टार्ट कर देता पट्टी को और बांधते हुए उससे कहता है, हमें आपके हार्ट के पास की नसों को दबाने की जरूरत है, क्या आप जानते हैं कि कैसे करना है ये? और ये करने के बाद में जो आपका खून बह रहा है वो वहाँ पर बंद हो जाएगा। उस ओल्ड मैन फैंग की इस तरह से पट्टी करते हुए देखकर वो जो लड़की होती है वहाँ पे हैरान हो जाती है और शॉक्ड होते हुए कहती है, क्या नसों को बंद करे? आखिरकार तुम किस बारे में बात कर रहे हो? उस लड़की की बात सुनने के बाद में अपना हीरो उसकी तरफ देख के हैरान होते हुए कहता है, क्या तुम इतना ज्यादा हैरान क्यों हो रही हो? क्या तुम इस चीज के बारे में सचमुच नहीं जानती? क्योंकि ये तो हमारे एलिमेंट्री स्कूल में सिखाने वाली नॉर्मल चीजें हैं। अच्छा मुझे ये बताओ, ये कौन सा साल है? अपने कमांडो की ये बात सुनने के बाद में वो जो लड़की होती है वहाँ पे हैरान होते हुए अपनी तलवार निकाल के उसके सामने कर देती है और उसे चिल्ला के कहती है, ये तैंग राजवंश का आठवां साल है, तुम पश्चिमी साइड के शैतान, तुम इस पैलेस की लड़की को बेवकूफ नहीं बना सकते। उस लड़की की बात सुनने के बाद में अपना हीरो ओल्ड फैंग के ऊपर बैंडेज लगाते हुए हंसते हुए कहता है, <laughs> क्या तुम पागल हो गई हो? तैंग राजवंश का आठवां साल? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। और इस बात को बोलने के बाद में थोड़ी देर बाद वो बहुत ज्यादा हैरान होते हुए कहता है, क्या टैंग राजवंश, तो क्या इसका मतलब है कि मैं टाइम ट्रेवल करके पास्ट में आ गया हूँ? एपिसोड फोर की स्टार्टिंग में हमको दिखाया जाता है अपना हीरो वहाँ पर इस चीज को समझने के बाद कि वो टाइम ट्रेवल करके पास्ट में आ गया है, वहाँ पर ओल्ड मैन फैंग को अपने कांधे पे लाद के आगे की तरफ बढ़ते हुए हैरान होकर चिल्ला के कहता है, इसका मतलब है कि आप फैंग जुआन लिंग हैं, क्या सच में आप फैंग जुआन लिंग हैं? ओल्ड मैन उसकी बात सुनने के बाद में कहते हैं, तुम स्ट्रॉन्ग मैन, क्या तुम मुझे जानते हो? वैसे मैं पूछना चाहता हूँ कि आप जैसे ताकतवर इंसान का नाम क्या है? अपना हीरो उनको नाम बताते हुए कहता है, मेरा नाम गु बेचैन है। इनका गु बेचैन है दोस्तों, वैसे आप मुझे बेचैन बोल सकते हैं। और इसी तरह से इन लोग आगे चलते हुए आपस में खूब ढेर सारी बातें कर रहे होते हैं। लेकिन दूसरे साइड में हमें उस लड़की को दिखाया जाता है जो कि पीछे अपने इस तरह से कपड़े को फटने के कारण वहाँ पर रुक गई होती है। अपना कमांडो Soldier जब देखता है कि वो लड़की पीछे नहीं आ रही है, तभी वो हैरान होते हुए पीछे पलट के कहता है, आप जैसी एक लड़की बिना किसी बॉडीगार्ड के पीछे नहीं रह सकती। और जब वो पीछे पलट के देखता है दोस्तों, तो हमें दिखाया जाता है वो जो लड़की होती है उसकी स्कर्ट वहाँ पे एक जगह पे फंस जाती है, जिस चीज को अपना हीरो देखते हुए कहता है, धत तेरे की, क्या घोंचू लड़की है ये, इसके कपड़े बहुत ज्यादा परेशान कर रहे हैं इसे। और इस बात को कहने के बाद में कमांडो उस ओल्ड मैन को वहाँ पे जमीन पे रख देता है और उस लड़की की तरफ आगे आ रहा होता है, जिसको देखने के बाद में वो लड़की बहुत ज्यादा गुस्साते हुए कहती है, क्या तुम्हें अभी भी तसल्ली नहीं मिली कि तुम मेरे कपड़े फिर से फाड़ने के लिए आ रहे हो? उसकी बात सुनने के बाद में अपना हीरो उसकी तरफ आगे बढ़ते हुए कहता है, अगर तुम अपने कपड़े को ऐसे खींचती रही तो ताई युआन के सिटी तक पहुंचने से पहले ही तुम वहाँ पर नंगी होकर पहुंचोगी। और इस बात को कहने के बाद में वो उस लड़की के पास पहुंच जाता है और तभी वो उसके कपड़ों को वहाँ पे एडजस्ट करते हुए कहता है, तुम तो बस एक छोटी सी लड़की हो, लेकिन फिर भी तुम्हारा नेचर इतना गुस्सैल क्यों है? चलो ठीक है, मैं तुम्हारे कपड़ों का स्टाइल चेंज कर देता हूँ। उसकी बात सुनने के बाद में वो लड़की वहाँ पे घबरा जाती है, ब्लश करते हुए कहती है, क्या तुम चेंज करोगे? और हमें थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है, वो लड़की वहां पर ब्लश करते हुए खूब जोर से चिल्लाती है, आह ठरकी इंसान, तुम क्या कर रहे हो? और दूसरे साइड में हमको दिखाया जाता है उसके कपड़ों के टुकड़े वहां पर हवा में उड़ रहे होते हैं। जब थोड़ी देर के बाद अपने हीरो ने वहां पर उसके कपड़ों को एडजस्ट कर दिया होता है, चेंज कर दिया होता है उसके स्टाइल, तो दोस्तों देखने में बहुत ज्यादा हॉट एंड सेक्सी लग रही होती है। और वो लड़की वहां पर ब्लश करते हुए अपने आप को देख के हैरान होके कहती है, अरे ये क्या हुआ? और अपना ठरकी कमांडो वहां पे दूसरे साइड में उसके कपड़ों को एडजस्ट करने के बाद में, मतलब कि उसके कपड़ों की स्टाइल चेंज करने के बाद में किनारे आके खड़ा हो जाता है और उसको देखते हुए कहता है, क्या बात, ये तो बहुत बढ़िया है, और जब तक आप इन कपड़ों को इस तरह से बांध कर रखेंगे तब तक तुम ठीक रहोगे। और दोस्तों में पता चलता है उस लड़की ने जब अपना हीरो उसके कपड़ों को स्टाइल चेंज कर रहा होता है तो उसको वहां पे खूब जोर से तमाचा भी मारा होता है, जिसका निशान उसके गाल पे अभी तक होता है। और तभी अपना हीरो वहाँ पे ओल्ड मैन से पूछते हुए कहता है, ओल्ड मैन फैंग, बताइए इस स्टाइल के बारे में आप क्या सोचते हैं? और इस बात को बोलते हुए उसके नाक से खून बह रहा होता है। और दूसरे साइड में ओल्ड मैन फैंग जब इतनी हॉट एंड सेक्सी लड़की को इस तरह से कपड़े पहने हुए देखते हैं तो उनके अंदर की भावना भी जाग जाती है और उनके नाक से भी खून निकलना स्टार्ट हो जाता है। और तभी वो उस लड़की को देखते हुए कहते हैं, हम्म, ये तो सच में बहुत ज्यादा बढ़िया है। ओल्ड मैन की नाक से ऐसे खून बहते हुए देखकर जो अपना हीरो होता है वो उनकी मौज लेते हुए कहता है, खैर ऐसे आप मत देखिए, क्योंकि अब आप इससे ज्यादा खून अपनी बॉडी से लॉस नहीं कर सकते। जब अपना हीरो इस चीज के बारे में बोल ही रहा होता है तभी अचानक से कुछ फील करने के बाद में शॉक्ड हो जाता है और शॉक्ड होते हुए एक पेड़ के पीछे की तरफ देख रहा होता है। उसको ऐसे देखते हुए जो लड़की होती है हैरान होके कहती है, अरे तुम्हें क्या हुआ? अपना टाइगर कमांडो जो कि छोटी छोटी चीजों को भी सेंस कर सकता है, वो उस पेड़ की तरफ देखते हुए कहता है, क्या आपको पक्का यकीन है कि ता युआन तक जाने के लिए ये आपका सुरक्षित रास्ता है? कमांडो की ये बात सुनने के बाद वो लड़की उसकी मौन लेते हुए कहती है, सबसे पहले तुम अपनी नाक से खून पोंछो। हाँ, उस सिटी में पहुंचने के बाद में जो वहाँ की गवर्नमेंट है वो हमारी प्रोटेक्शन करेगी, क्योंकि वहाँ पर बहुत ढेर सारे अधिकारी और सैनिक हैं और चूहों का ये ग्रुप वहाँ पहुँचने के बाद में कुछ नहीं कर पाएगा। उस लड़की की बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे हैरान होते हुए कहता है, लेकिन वहाँ पे हमें पहुँचने तक, लेकिन वहाँ तक हमें ये लोग शांति से नहीं पहुँचने देंगे। कमांडो की बात सुनने के बाद में जो लड़की होती है वहाँ पे शॉक्ड हो जाती है। फिर हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है और हमें रात का सीन दिखाया जाता है, जहाँ की अपना हीरो एक नीडल को गर्म कर रहा होता है, जिसको देखते हुए जो लड़की होती है हैरान होके कहती है, क्या तुम ठीक हो? तुमने अंधेरा होने से पहले आग को क्यों जला दिया? मुझे लगता है कि तुम जल्दी में हो। उस सुंदर कन्या की बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे सुई को गर्म करके उसमें धागा डालते हुए कहता है, क्योंकि कल रात मैं जल्द से जल्द उन सारे असेशन से छुटकारा पाना चाहता था और अब जब वो लोग पीछे आ गए हैं तो मैं सबसे पहले ओल्ड मैन के घाव को सिल दूंगा, क्योंकि अगर मैंने ऐसा नहीं किया तो उनका खून लगातार बह सकता है। कमांडो की ये बात सुनने के बाद में जो लड़की होती है बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाती है और तभी चिल्ला के कहती है, तो ठीक है आप जल्दी सिलाई कर सकते हैं, लेकिन मुझे ये बताओ तुमने आग क्यों जलाई है? उस लड़की की बात सुनने के बाद में अपना हीरो ओल्ड मैन फैंग की तरफ आगे बढ़ते हुए उस ओल्ड मैन फैंग की तरफ अपनी सुई को आगे बढ़ाते हुए उस लड़की से कहता है, क्योंकि बहुत ढेर सारे सैनिक इस तरह के घाव को ऐसे सिल देने के कारण मर जाते हैं, क्योंकि वो नीडल के हाई टेम्परेचर पर नसबंदी पे ध्यान नहीं देते थे। जब वो इस बारे में बात कर रहे होते हैं तभी ओल्ड मैन फैंग कहते हैं, लिटिल ब्रदर क्या तुम्हारे पास और भी बहुत ढेर सारी स्किल्स हैं? ओल्ड मैन की बात सुनने के बाद में अपना हीरो उनके घाव को वहाँ पे सिलते हुए उनसे कहता है, वैसे मुझे बैटल फील्ड में फर्स्ट एड के बारे में बहुत कम जानकारी है, लेकिन इस छोटी सी चोट से निपटने के लिए वो काफी है। और तभी अचानक से वो लड़की वहाँ पे चिल्ला के कहती है, कौन कौन है वहाँ पे? उस लड़की को ऐसे चिल्लाते हुए देखकर जो ओल्ड मैन फैंग होते हैं वहाँ पे हैरान होते हुए कहते हैं, क्या क्या हुआ है? ओल्ड मैन की बात सुनने के बाद में वो लड़की वहाँ पे बहुत ज्यादा घबरा जाती है और तभी घबराते हुए कहती है, अरे नहीं, मुझे लगता है कि हमें चारों तरफ से घेर लिया गया है और उन लोगों की संख्या पिछली बार से बहुत ज्यादा अधिक है। अपना कमांडो वहाँ पे ओल्ड मैन के घाव को सिलने के बाद में बड़ा कूल लुक देते हुए वहाँ पे खड़ा हो जाता है और उस लड़की से कहता है, आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है और इस तरह से घबराना बंद करो। और तभी अपना हीरो ओल्ड मैन से कहता है, आपको ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है और इस तरह से ज्यादा हिलना डुलना बंद करें, नहीं तो आपका घाव फिर से खुल जाएगा। और ठीक है मैं जाता हूँ, उन लोग को संभाल लूंगा। अपने कमांडो हीरो की ये बात सुनने के बाद में वो जो लड़की होती है वहाँ पे हैरान होते हुए चिल्ला के कहती है, वो सारे के सारे दुश्मन अंधेरे में हैं और मुझे लगता है कि आज की रात बहुत ही ज्यादा भयानक होगी और तुम ओल्ड मैन को वापस ले जाओ, मैं उन लोगों को यहाँ पे रोक के रखूंगी।
उस खूबसूरत कन्या की बात सुनने के बाद में अपना हीरो अपनी नाइफ निकालते हुए बड़े एटीट्यूड में आगे बढ़ते हुए कहता है, तुम चिंता मत करो मेरी जान, कमांडो जहाँ चिंता कहाँ, तुमको बस अपने ओल्ड मैन को प्रोटेक्ट करने की जरूरत है। और अपना कमांडो वहाँ पे आगे बढ़ते हुए अपने नाइफ को ऊपर उठाते हुए क्रीपी लुक दे के कहता है, ये तो एक जंगल की लड़ाई है और इस जंगल की लड़ाई में मैं बहुत ज्यादा माहिर हूँ। एपिसोड फाइव की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है जो सारे निंजास होते हैं वो वहाँ पर ओल्ड मैन फैंग और उस लड़की के ऊपर निगाह रखे होते हैं उस जंगल में से। और उन लोगों को देखते हुए एक निंजा अपने साथी से कहता है, क्या तुमने वहाँ पर कुछ चीजों को ध्यान दिया? उन्हें ध्यान देना चाहिए था कि वे पूरी तरह से घिरे हुए हैं, इसलिए वे आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं करते। जब विंड ग्रुप के सारे एसोसिएशंस अपनी जगह पर होंगे तो हम उन्हें उनको मारने के लिए भेज देंगे। जब वो एसोसिएशन इस बारे में बात कर रहा होता है तभी दिखाते हैं अपना हीरो पानी के अंदर से बाहर की तरफ धीरे धीरे निकल के आ रहा होता है उनकी तरफ। और तभी दूसरा निंजा उससे कहता है, लेकिन वो पश्चिमी इलाके का लड़का कहाँ गया जो उनके साथ था? दूसरा निंजा उससे कहता है, अरे तुम इस बारे में चिंता मत करो क्योंकि वो हमारा टारगेट नहीं है। और जब वो इस बारे में बात कर रहे होते हैं तभी अपना हीरो दूसरे साइड में पानी के अंदर से बहुत धीमे धीमे रफ्तार में उनकी तरफ आगे बढ़ रहा होता है उनको शिकार करने के लिए। और दोस्तों मुझे ये देखने के बाद में रैम्बो मूवी की याद आ गई जिसमें कि जॉन रैम्बो वहाँ पे सबको ऐसे ही मारता था। जब अपना हीरो धीरे धीरे उनकी तरफ आगे बढ़ रहा होता है तभी राइट वाला निंजा कहता है, विंड, फॉरेस्ट, फायर और माउंटेन के जो ग्रुप है उनके रॉयल हाइनेस के तहत सबसे इलाइट असिस्टेंट ग्रुप है और विंड ग्रुप अंधेरे में हत्या करने, बिना किसी छाया और निशान के, बिना देखे हत्या करने में बहुत ज्यादा अच्छे हैं। और इस बात को कहते हुए वो उस लड़की की तरफ और ओल्ड मैन फैंग की तरफ देखते हुए कहता है, और उसे देखो, वो तो ये भी नहीं जानते कि वे कैसे मरने वाले हैं। और साथ ही में दिखाते हैं जो अपना कमांडो होता है वो इतने सन्नाटे में आता है कि इनको खुद नहीं मालूम होता है इनके पीछे मौत खड़ी है चाकू लेके। फिर हमारा सीन शिफ्ट होकर दूसरे निंजा पे आ जाता है जो कि पेड़ के ऊपर खड़े होते हैं। वो वहाँ पर उस लड़की और ओल्ड मैन को देखते हुए कहते हैं, स्काउट टीम ने अभी तक हमें कोई भी ऑर्डर नहीं भेजा है, आखिर हम कब तक ऐसे इंतजार करते रहेंगे? अपने साथी की बात सुनने के बाद में दूसरा निंजा वहाँ पर अटैकिंग पोज में आते हुए कहता है, इंतजार करना बंद करो, ये कूड़े के ढेर, क्या ऐसा हो सकता है कि वे फिर से भागे हों? और तभी वो निंजा वहाँ पर अपने हाथों में अपने डैगर को निकालते हुए कहता है, इतनी दूरी, मुझे यकीन है कि। और जैसे उसने ये चीज बोला होता है तभी एकदम से उसकी खोपड़ी में एक तीर आके गड़ जाती है और उस तीर के ऐसे लगने के कारण वो निंजा वहाँ पे जमीन पे गिर रहा होता है, जिसको देखते हुए जो दूसरा निंजा होता है वहाँ पे शॉक्ड हो जाता है कि किसने अटैक किया। और तभी अपना हीरो जैसे वहाँ पर दूसरे तीर को वहाँ पे थ्रो करता है, वो निंजा वहाँ पर अपनी स्पीड को यूज करते हुए उस तीर से बचते हुए वहाँ से निकल जाता है। जब अपना कमांडो हीरो देखता है कि एक निंजा उससे मिस हो गया है तभी वो अपने मन में सोचता है, वैसे इस वेपन को एक साथ कई बार फायर करने लायक होना चाहिए था, लेकिन इस हथियार का यूज करना सच में आसान नहीं है। और जब अपना हीरो इस बारे में सोच रहा होता है तभी अचानक से वो निंजा वहाँ पर अपनी स्पीड को यूज करते हुए घूम के उसके पीछे आ जाता है और अपने डैगर को वहाँ पर उसकी तरफ थ्रो कर देता है, जिसको फील करने के बाद में अपना हीरो वहाँ पर अलर्ट हो जाता है और अचानक से जंप करता हुआ उसके अटैक को वहाँ पे डॉर्च कर लेता है। और डॉर्च करने के बाद में वो वहाँ पर जो उसके पास नाइफ होती है वो सीधे उस निंजा की तरफ फेंक देता है।
और जो उसकी चाकू होती है सीधे उस निंजा के कांधे के अंदर जाके गड़ जाती है, जिसको फील करते हुए चिल्लाता है आह! लेकिन तभी निंजा वहां पर अपनी स्किल को यूज करते हुए वहां पर स्मोक बॉम्ब मार देता है, जिस कारण से वहां पे बहुत ढेर सारा धुआं फैल जाता है। और वहां पर अपने हीरो के अटैक को देखते हुए कहता है, ये सिचुएशन अच्छी नहीं है, मुझे उसके अटैक करने से पहले ही पीछे हटना होगा। और जैसे ही वहां पे वो भाग के जाने की कोशिश करता है तभी अचानक से उसके पास आकर सीधे उसके ऊपर अटैक कर देता है। और हमें पता चलता है अपने हीरो के पास अभी भी एक तीर रखी होती है जिसका यूज उसने निंजा को मारने के लिए करा होता है। और उसको मारते हुए अपना हीरो कहता है, तुम लोगों के साथ में कितने लोग आए हैं, अगर तुम इस चीज के बारे में मुझे बता देते हो तो तुम्हारी जान बच सकती है। लेकिन तभी वो निंजा वहाँ पे कुछ नहीं बताता है और जो उसकी तीर होती है उसको झटके से वहाँ पे धक्का देते हुए अपने आप को वहाँ पे सेक्रीफाइस कर देता है, जिस चीज को फील करते हुए अपना हीरो वहाँ पे शॉक्ड हो जाता है कि इसने क्या किया। और जब अपना हीरो उसको ध्यान से देखता है तो उसे पता चलता है कि इसने अपने मुंह में जहर रखा हुआ था और उसने वहां पर उस जहर का यूज करते हुए आत्महत्या कर ली। उस निंजा को देखने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे शॉक्ड होते हुए अपने मन में सोचता है, इससे पहले जो निंजा आए थे वो इस तरह के नहीं थे और मुझे लगता है कि इन निंजा से निपटना इतना आसान भी नहीं है। हेलो गाइज, मैंने आपके लिए पांच एपिसोड एक्सप्लेन कर दिए हैं, तो प्लीज इसीलिए अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें और सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, be more closer. Now I'm waiting for.